हेलो फ्रेंड्स, इंफ्राटेक यूट्यूब शेनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है तो चली शुरू करते हैं इस वीडियो को, लेट्स गेट स्टार्टेड इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं रेडमी के एक नए लेप्टॉप लाँच के बारे में फुल स्क्रीन वाले इस लेप्टॉप में थिन वेजल्स दिये गए हैं और इससे पहले हुआवे ने मैट बुक 13 को 4.4 mm थिन वेजल्स और 88% screen to body ratio के साथ उतारा था तो वहीं रेडमी बुक 13 को 89% screen to body ratio के साथ लाँच किया गया है रेडमी बुक 13 में 10 जेनरेशन इंटेल को प्रोसेसर का यूज किया गया है अगर हम आपको बताते हैं रेडमी बुक 13 के प्राइस, सेल और स्पेसिफिकेशन के बारे में रेडमी बुक 13 की स्टार्टिंग प्राइस 4,199 चीनी युवान यानि करीब 42,300 इंडियन रुपीज है इस प्राइस में आपको इंटेल कोर आइपाइब प्रोसेसर के साथ 8GB RAM और 512GB SSD स्टोरेज दिया जाएगा इंटेल कोर i7 प्रोसेसर 8GB RAM और 512GB SSD स्टोरेज वाले रेडमी बुक 13 की प्राइस 5,199 चीनी युवान है यानि करीब 1000 चीनी युवान जादा है रेडमी बुक 13 लैप्टोप की प्री ओर्डर बुकिंग आज से चाइना में स्टार्ट हो गई है और ये 12 दिसंबर से अविलेबिल कराया जाएगा फिलाल रेडमी बुक 13 की गलोवल मार्केट में अबेबिलिटी और प्राइस को लेकर कोई भी इंफोर्मेशन नहीं मिली है अब बात करते हैं इस लैप्टोप के स्पेसिफिकेशन की तो रेडमी बुक 13 में 178 डिग्री विंग एंगेल और 89% स्क्रीन टू बॉडी रेशियो के साथ 13.3 इंच का फुल एचडी एंटी ग्लेयर डिस्पले दिया गया है इसमें 10 जनरेशन इंटेल कोर प्रोसेसर दिया गया है साथ में एंवीडिया जीफोर्स MX250 ग्राफिक्स कार्ड और 8GB DDR4 रेम दी गई है शाउमी ने रेडमी बुक 13 में थर्मल मेनेजमेंट सिस्टम का यूज किया है इसमें 6mm डायामीटर के साथ डूल हीट पाइप भी शामिल है पिछले रेडमी बुक मॉडल की तरह इस नोटबुक मॉडल में भी मैटल बॉड़ी का यूज किया गया है इसके अलावा चिकलेट स्टाइल कीबोर्ड और DTS सराउंड साउंड ओडियो सपोर्ट भी दिया गया है और इसके बारे में ऐसा खहा जा रहा है कि सिंगल चार्ज में रेडमी बुक 13 की बैटरी 11 आवर्स का बैक अप देगी और दावा किया गया है कि नोटबुक 35 मिनिट में 50 परसेंट तक चार्ज हो जाता है तो जब यह available हो जाएगा इसके बारे में और information बाद में आएगी तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही उम्मीद करते हैं आपको यह वीडियो समझ में आ गया होगा अगर future में आप इसी type की और tech वीडियो देखना चाहते हैं तो please हमारे channel को subscribe कीजिए और जुड़े रहे हमारे channel के साथ और अगर आपको सुझाब solution देना चाहते हैं कुछ पूछना चाहते हैं तो comment box में comment करना बिल्कुल ना भूलें और साथ के साथ channel को subscribe करना भी बिल्कुल ना भूलें thanks for watching this video